नमस्कार दोस्तों, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है सर्दियों के मौसम में खाने पीने की कई चीजें बाजार में नजर आने लगती है ठंड के ही मौसम में बाजार में नया गुड भी आता है कई लोग सर्दियों के मौसम में खाने के साथ गुड़ जरूर खाते है योकि ये शरीर को गरम रगता है और सेहत से जुड़े इसके और भी कई फायदे होते है वहीं कुछ लोग गुड़ से तरह तरह के व्यंजर मनाते है वैसे तो गुड सर्दियों के मौसम में आता है मगर बाजार में 12 महीने मिल जाता है फिर भी बहुत से घरों में सर्दियों के मौसम में धेर सारा गुड लेकर रख लिया जाता है ताकि साल भर गुड का आनन्द उठाया जा सके मगर कई लोगों की शिकायत होती है कि गुड बहुत जल्दी खराब हो जाता है और साल भर रखना तो दूर महीने भर में ही उसका रंग और स्वाद दोनों खराब हो जाते हैं तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सर्दियों में आप किस तरह गुड को लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं जिप लॉक बैग में स्टोर करें गुड यदि आप चाहती है कि गुड का इस्तिमाल एक से दो साल तक किया न सके और उसका स्वाद एक दम नए और ताजा बना रहे तो आपको गुड को स्टोर करते वक्त बहुत साफधानी बलतनी की ज़ुरत होती है गुड को स्टोर करते वक्त इस बात का पूरा ध्रान रखना चाहिए कि उसमें हवा बिल्कुल भी न लगे इसके लिए आप पहले गुड को पेपर टावल में अच्छी तरह लपेटे और जिप लॉक बैग में रखें जब आप जिप लॉक बैग को बंद कर रही हैं तो उसकी सारी हवा पहले ही निकाल ले इसके बाद आप बैग को बंद करें आप चाहे तो नॉर्मल प्लास्टिक बैग में भी गुड को स्टोर कर सकती है सूखे पत्तों में store करें गुर, सूखे पत्तों से बने दोने, आपको आसानी से बाजार में मिल जाएंगे, इन में भी आप गुर को लंबे समय तक store कर सकती हैं, इसके लिए आप एक स्टील का डिबा लें और उसमें सूखे पत्ते से बने डोने डालें, इसके बाद अपना गुड डिब्बे में रखें और उसे दूसरे पत्ते के दोने से पैक कर दें। ऐसा करने के बाद डिब्बे को बंद कर दें। यदि आप गुड को इस तरह से स्टोर करती हैं तो आप पाएंगे कि गुड चार-पाँच महीने तक खराब नहीं होगा। फ्रिज में स्टोर करें गुड फ्रिज में भी गुड को स्टोर किया जा सकता हैं मगर इसके लिए आपको एक स्टोर करने का सही तरीका पता होना चाहिए। अगर आप बस साधरन से प्लास्टिक के डिबबे में गुड को स्टोर करके रखेंगे तो ये बहुत जल्दी खराब हो जाएगा। वहीं अगर आप स्टील के एर टाइट डिबबे में गुड को रखकर फ्रिज के अंदर रखती हैं तो महीने भर के लिए आपके गुड का ना तो स्वाद खराब होगा और ना ही उसका रंग काला पड़ेगा। तो दोस्तों मारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा। हम एक कमिट में जुरूर बताएं कि आपको हमारा गे वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक एंड चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले